Hello everyone, welcome to our YouTube channel U V S classes. देखिए, आज हम करने वाले हैं Monthly Test जो कि अगस्त मंथ का है, जिसका सब्जेक्ट हमारा है मैथ्स का और क्लास नाइन्थ का हम करने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले इसमें फर्स्ट क्वेश्चन हमें दे रखा है, तो उसके सॉल्यूशन में हमें लिखना है number of total gift 132, number of total friends 12। तो हमें इसमें डिवाइड करना है। उनमें हमें पूछा था कि टोटल फ्रेंड्स उसके कितने हैं, 12 है, और उसके पास में कितने गिफ्ट है, 132 गिफ्ट है। तो हर एक को कितने गिफ्ट मिलेंगे, तो हमने आंसर क्या लिखा हुआ है, hence each friends received 11 gift, मतलब 11 गिफ्ट हर एक को मिलेंगे। नेक्स्ट है हमारा total number of ribbon is equal to 5, length of each ribbon 5 metre, total length of 5 ribbon 5 into 5। हमें यहाँ पर क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, 5 5 ज़ा 25, सो 25 मीटर इसका आंसर रहेगा। थर्ड है हमारा, हमें क्या लिखना है थर्ड में, Akash gets 17 marks in test, Manoj gets 25 marks in test. So 25 में से हमें 17 को माइनस करना है, तो कितना आएगा, 8 marks. Hence Akash got 8 marks less than by Manoj, means उसको 8 मार्क्स कम आए हैं। आगे चलते हैं अब हम फोर्थ में हमें ओनली ऑन लिखना है minus three, minus two, minus one and zero, यही इसका आंसर रहेगा। फिफ्थ वाला जो है हमें दे रखा है 536 मीन्स 536, 293, इन दोनों को हमें प्लस करना है। आगे चलते हैं अब हम सिक्स्थ वाला। सिक्स्थ वाले में क्या लिखा हुआ है, Kavita paid bills is equal to 173 rupees, she have a note 500 rupees, means उसके पास 500 रुपीज का नोट है और उसे पे कितने करने हैं, 173 रुपीज। तो शॉपकीपर उसे कितने रिटर्न देगा, तो हमें इसमें माइनस करना है, तो माइनस करने पे क्या आएगा, 327, मीन्स 327 रुपीज शॉपकीपर उसे रिटर्न देगा। आगे चलते हैं अब हम सेवंथ वाले पे। सेवंथ में हमें प्लेस वैल्यू बताना है। Place value of 8 is equal to 80, place value of 6 is equal to 600। आगे चलते हैं अब हम एट्थ वाले पे। एट्थ वाले पे हमें 6783 का मल्टीप्लाई करना है 76 से, तो आंसर हमें आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर हमने कर दिया है, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ठीक है, नाइन्थ वाले में हमें ओनली ऑन लिखना है 0 एंड माइनस 1, यही इसका आंसर होगा।
अब आगे है हमारा टेंथ वाला। टेंथ वाला में हमें 600 डिवाइडेड बाय 12 करना है। 12 में 600 का डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा हमारा 50। यही हमारा आंसर है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया हो तो आप इसे अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें। Thank you.